Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस नए वीडियो में बात करने वाले हैं Uttar Pradesh new teacher recruitment 2024 के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में काफ़ी लंबे समय से अध्यापक की भर्ती का कोई भी नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिल रहा है, तो ये एक अच्छी खबर आई है उत्तर प्रदेश की तरफ से, जिसमें प्रिंसिपल, पीजीटी और टीजीटी के पदों को मेंशन किया गया है और लगभग चौदह सौ चौवन पदों पे भर्ती का नोटिफिकेशन आने वाला है। तो सभी राज्य के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूपी में ऑल स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं और यहाँ पे यूपी टेट के साथ साथ सी टेट वालों को भी एलिजिबल किया जाता है। तो अगर आप सी टेट क्वालिफाई भी हैं तो भी आप एलिजिबल हैं। आगे हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखेंगे ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कि इसके अलावा क्या-क्या कहा गया है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपने सभी साथियों के साथ शेयर भी कर दें। तो चलिए देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन कि उसमें क्या कहा गया और किस-किस लेवल की पोस्ट है और कितनी पोस्ट है। तो जैसा कि आप ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख रहे हो, ये आया हुआ है 27 जून 2024 को। तो कुछ दिन पहले का ही ये नोटिफिकेशन है और ये भेजा गया है दीपक कुमार, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से, जो कि लिखा गया है शिक्षा निर्देशक उत्तर प्रदेश लखनऊ को। और इसमें जो सब्जेक्ट बताया गया है कि माध्यमिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत कुल 88 राजकीय विद्यालयों में पद सृजित किए जाने के संबंध में महोदया उपयुक्त विषयक आपके पत्र संख्या दिनांक 24/1/2024 के संदर्भ में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि श्री राज्यपाल 75 राजकीय इंटर कॉलेज तथा 13 राजकीय हाई स्कूल अर्थात कुल 88 राजकीय विद्यालयों हेतु शिक्षक शिक्षणेतर कार्मिकों के निम्नलिखित पद, पदों का सृजन प्रस्तर 2 में उल्लेखित शर्तों के अधीन किए जाने की सहर्ष स्वीकृति प्रदान करते हैं। तो आप देख सकते हो इसमें 88 जो राजकीय विद्यालय हैं उनमें जो भी पद सृजित करने थे तो उनको इन्होंने बोला कि शर्तों के अधीन सहर्ष स्वीकृत कर लिया है, मतलब सृजित कर दिया है। तो सबसे पहले इन्होंने 75 राजकीय इंटर कॉलेज जो बालक और बालिका दोनों के लिए हैं उनमें प्रधानाचार्य के पदों को बताया कि 75 सभी में अभी भी प्रधानाचार्य के पद खाली हैं, तो पदों की संख्या इन्होंने 75 बताई है, जिसके लिए लेवल 10 की सैलरी बताई है इनकी, जो वेतन होगा लेवल 10 का होगा, ग्रेड पे 5400 होगा।
और इसके लिए शैक्षिक अर्हता इन्होंने बताई है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर उपाधि, मतलब आपने मास्टर किया हो किसी भी भारत में किसी भी विश्वविद्यालय। और साथ ही साथ इन्होंने बताया कि शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश का एलटी डिप्लोमा या बीटी या बीएड या किसी विश्वविद्यालय की कोई समकक्ष उपाधि। तो अगर आपने उत्तर प्रदेश से किया तो आपके पास एलटी या बीटी या बीएड और या इसके समकक्ष किसी भी अन्य राज्य के विश्वविद्यालय से आपने किया, कहीं पे जेबीटी होती है, कहीं पे डिप्लोमा होता है, तो आपने कुछ भी या बीएड किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं। और हाई स्कूल या इंटरमीडिएट कक्षाओं या उपरोक्त से उच्चतर कक्षाओं में भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय अथवा महाविद्यालय अथवा सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी ऐसी संस्था से कम से कम तीन वर्ष पढ़ाने का अनुभव। तो आप देख सकते हो यहाँ पे तीन वर्ष का ही अनुभव मांगा गया है, मतलब इन्होंने तीन पॉइंट रखे हैं यहाँ पे कि एक तो आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए, दूसरा आपने डिप्लोमा या डिग्री किया हो, और तीसरा आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य के लिए एलिजिबल हैं। और पचहत्तर पदों की संख्या बताई है इन्होंने। तो उसके बाद प्रवक्ता मतलब पीजीटी की पोस्ट है जो कि 750 है। तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी संख्या में पोस्ट आने वाली है। 750 पीजीटी की पोस्ट है जिसका इन्होंने लेवल एट बताया है। और इसके लिए इन्होंने बोला है कि जो उत्तर प्रदेश विशेष अधीनस्थ शैक्षणिक सेवा नियमावली उन्नीस सौ बानवे एवं प्रथम संशोधन नियमावली 2016 में निहित प्राविधानानुसार प्रत्येक विषय के प्रवक्ताओं का अलग अलग शैक्षिक अर्हता निर्धारित की गई है। तो जो पहले नियमावली बन चुकी है, मतलब 750 पदों पे जो भर्ती आने वाली है, और सब्जेक्ट वाइज आपके पास अगर हम पीजीटी का देखें तो मास्टर होनी चाहिए। तो इन्होंने वही बोला कि अलग अलग विषय के लिए अलग अलग शैक्षिक अर्हता निर्धारित की गई है, तो वो उनको एज it is यहाँ पे रखा गया है। उसके बाद सहायक अध्यापक एलटी मतलब टीजीटी की पोस्ट है जो कि 525 है। इसमें लेवल जो बताया गया पे ग्रेड का सेवन है। और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ शिक्षा सेवा नियमावली उन्नीस सौ तिरानवे यथा संशोधित उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा नियमावली 2016 में निहित प्राविधानुसार प्रत्येक विषय के सहायक अध्यापक का अलग अलग शैक्षिक अर्हता निर्धारित की गई है। तो जो दो उन्नीस सौ बानवे में आई थी या उन्नीस सौ तिरानवे में, और जो उनमें 2016 में संशोधन किया गया था, तो उनके अकॉर्डिंग ही ये भर्ती होने वाली है, चाहे वो पीजीटी की हो या टीजीटी की। टीजीटी की में आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, साथ में आपके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए, और साथ में ये सीटेट या यूपी टेट भी मांगते हैं।
इसके अलावा कनिष्ठ सहायक की पोस्ट है जो कि डेढ़ सौ है। इसके लिए लेवल थ्री का ग्रेड पे है और इंटरमीडिएट होना चाहिए, ट्रिपल सी का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, साथ में हिंदी और अंग्रेजी की टाइपिंग आती हो। हिंदी में 25 वर्ड प्रति मिनट और इंग्लिश में 30 वर्ड प्रति मिनट टाइपिंग होनी चाहिए आपकी। उसके बाद जो तेरह राजकीय हाई स्कूल हैं उनके लिए भी प्रधानाध्यापक की पोस्ट है तेरह और ये पदोन्नति के थ्रू भरे जाएंगे। तेरह की तेरह जो वैकेंसी है प्रमोशन के थ्रू भरी जाएंगी, इनमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं है। उसके बाद सहायक अध्यापक की इक्यानवे पोस्ट हैं जो कि लेवल सेवन का पे ग्रेड है और इसमें भी वही बताया गया कि जो नियमावली उन्नीस सौ तिरानवे और जो संशोधन होकर दो हज़ार सोलह में अर्हता तय की गई है उसके अनुसार भर्ती होगी। उसके बाद कनिष्ठ सहायक की तेरह पोस्ट है जो कि लेवल थ्री का ग्रेड पे है और इसके लिए इंटरमीडिएट होना चाहिए, साथ में ट्रिपल सी का डिप्लोमा और हिंदी और अंग्रेजी में पच्चीस एवं तीस वर्ड प्रति मिनट आपकी टाइपिंग होनी चाहिए। तो देख सकते हो ऐसे ये पद सृजित हो चुके हैं और अब सिर्फ एडवर्टीजमेंट आना बाकी है। इसके अलावा इन्होंने बताया कि जो चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी है चार सौ एक पदों पे, उनके जो आउटसोर्सिंग बेस पे ये भर्ती करेंगे। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हो ये आज के ही अखबार में न्यूज़ भी आई है कि अट्ठासी राजकीय विद्यालयों में चौदह सौ चौवन शिक्षकों की भर्ती होगी। तो बहुत जल्द आपको इन पे एडवर्टीजमेंट भी देखने को मिल जाएगा, क्योंकि पद सृजित होते ही नेक्स्ट लेवल अब एडवर्टीज करने का है। तो सृजित हो चुके हैं, सब कुछ चीज़ें तैयार हो चुकी है, बस एडवर्टीजमेंट आना बाकी है। तो जो भी साथी काफ़ी लंबे समय से यूपी में शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है और बहुत अच्छे लेवल पे वैकेंसीज आने वाली है। तो सभी साथी अपनी तैयारी पे जुट जाएं, बहुत जल्द आपको इसके ऊपर एडवर्टीजमेंट देखने को मिल जाएगा। और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.